नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the great Indian coin collection में।
दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं ब्रिटिश इंडिया के शासनकाल के दौरान जारी किए गए इस 1 QuarterAnna के बारे में, जिसको जारी किया गया था 1916 में जॉर्ज फिफ्थ के शासनकाल के दौरान। 1916 के इस QuarterAnna की कीमतों के बारे में बात करें, क्या है वर्तमान में इसकी कीमतें और क्या है इस सिक्के की स्पेसिफिकेशन, उसके बारे में हम जानें। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस सिक्के की डिटेल्स के बारे में जानना। तो सबसे पहले बात करेंगे सिक्के की स्पेसिफिकेशन की। तो सिक्के में जो मेटल यूज़ किया गया था वो था कॉपर। सिक्के का जो वेट है वो है 4.85 ग्राम। सिक्के का जो साइज है वो है 25.30 mm से लेकर के 25.50 mm के मध्य, और सिक्के का जो शेप है वो है सर्कुलर। बात करें सिक्के के ओवर साइड की, तो ओवर साइड में आप देखेंगे मिड में आपको जॉर्ज फिफ्थ का जो पोर्ट्रेट है वो बना हुआ नज़र आएगा। इंग्लिश में जॉर्ज फिफ्थ किंग एम्परर, जिसमें फिफ्थ जो है वो रोमन नंबर में लिखा हुआ नज़र आता है। सिक्के के रिवर्स साइड की तरफ जाएं तो मिड में आप देखेंगे 1 QuarterAnna इंडिया इंग्लिश में लिखा हुआ नज़र आता है, और उसी के नीचे ईयर 1916 1916 लिखा हुआ नज़र आता है। तथा गोलाई में देखेंगे तो आप बेलाकृति बनी हुई नज़र आती है। अब हम बात करें क्या चल रही वर्तमान में इस सिक्के की कीमतें। 1916 में जारी किए गए इस 1 QuarterAnna की कीमतों के बारे में जाने उससे पहले जानना जरूरी है कि ये सिक्का भारत की सिर्फ एक मिंट कलकत्ता मिंट से ही जारी किया गया था और ये सिक्का रेयर कैटेगरी में आता है। बात करें इस सिक्के की वर्तमान कीमतों के बारे में तो वो है फाइन कंडीशन में अगर आपके पास में सिक्का है तो पाँच सौ रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में इस सिक्के की कीमत एक हज़ार रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इस एक सिक्के की कीमत ढाई हज़ार तथा यूएनसी कंडीशन में इस एक सिक्के की कीमत पंद्रह हज़ार रुपये तक चली जाती है। तो ये थी इस सिक्के की वर्तमान में कीमतें और सिक्के की स्पेसिफिकेशन, उसके बारे में आपने जाना। सिक्के की कीमत के बारे में बात करें तो वो डिमांड और सप्लाई पे ही डिपेंड करती हैं। क्या है इसकी रेयरिटी मार्केट में, उस पर डिपेंड करती हैं सिक्के की कीमतें। तो आप ये भ्रम में ना रहिएगा कि ये सिक्के जो हैं, हर सिक्का जो है वो पंद्रह हज़ार का या पचास हज़ार का ही होगा। वो जैसे जैसे उसकी कीमत मार्केट में कम हो जाएगा तो हो सकता है वो एक लाख का भी पहुंच जाए या हो सकता है वो दस हज़ार में भी बिकने लगे। तो ये उस पर डिपेंड करता है, आपको मार्केट बेसिस पे एनालिसिस करना ज़रूरी है। तो ये थी जानकारी जो मैंने आपको प्रोवाइड कराई। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा, तथा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.